बीएससी पार्ट थर्ड में आज Plant Embryology अर्थात पादप भ्रूणकी या पादप भ्रूण विज्ञान का इंट्रोडक्शन एंड history, परिचय और इसका इतिहास के बारे में अध्ययन करेंगे। मैं Chiranji Lal, associate professor, government college Kaladera, Jaipur. जैसा कि plant embryology the science of the origin and formation of new plants. In a broad sense, plant embryology deals with the study of all events starting from microsporogenesis, megasporogenesis, pollination and fertilization till the development of a mature embryo. अर्थात वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत उच्च वर्गीय पौधों अर्थात हायर प्लांट्स की जनन संबंधी प्रक्रियाएँ जैसे युग्मक जनन, परागण, निषेचन, भ्रूण परिवर्धन तथा बीज व फल निर्माण का अध्ययन किया जाता है तो उसे भ्रूण विज्ञान अथवा भ्रूणकी या एम्ब्रियोलॉजी कहते हैं। पादप एम्ब्रियोलॉजी का संबंध पौधों के लैंगिक चक्र सेक्सुअल साइकिल से है। परागकोश एवं बीजांड का विकास अर्थात development of anther and ovule, micro and megasporogenesis, gametogenesis तथा भ्रूण एवं भ्रूणपोष के निर्माण अर्थात formation of embryo and endosperm का अध्ययन इसी के अंतर्गत किया जाता है। मानव को पौधों के लैंगिक प्रक्रम का ज्ञान आज से कई हजारों वर्ष पूर्व में भी था। इसका प्रथम संदर्भ थियोफ्रेस्टस की पुस्तक इंक्वायरी इनटू प्लांट्स में मिलता है। इसकी रचना 300 बीसी में की गई थी। इसके अनुसार 500 बीसी में हीरोडोटस ने अरब व एसीरिया की यात्रा के की थी। उन्होंने देखा कि यहाँ खजूर की अच्छी पैदावार प्राप्त करने के लिए प्रत्येक वर्ष एक धार्मिक समारोह में इसके मादा पुष्पक्रम को नर पुष्पक्रम से स्पर्श कराते हैं। वास्तव में ऐसा पोलिनेशन या परागण सुनिश्चित करने के लिए किया जाता था, परंतु इसके पश्चात लगभग 2000 वर्षों तक पौधों की लैंगिकता पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। इस समय लोगों का विश्वास था कि पुंकेसर पौधों के उत्सर्जी अंग व परागण अपशिष्ट पदार्थ अर्थात वेस्ट प्रोडक्ट हैं। जीव विज्ञान की अन्य शाखाओं के समान ही भ्रूण विज्ञान के क्षेत्र में भी सोलह सौ पैंसठ में सूक्ष्मदर्शी के आविष्कार के पश्चात अभूतपूर्व प्रगति हुई है।
पुंकेसरों का नर जननांग के रूप में उल्लेख सर्वप्रथम एन ग्रू सोलह सौ बयासी ने अपनी पुस्तक एनाटॉमी ऑफ प्लांट्स में किया। इसके पश्चात आर जैकब कैमरियस सोलह सौ चौरानवे में देखा है कि बीज के निर्माण के लिए पौधे के नर एवं स्त्री जननांगों में अंतःक्रिया आवश्यक है। उन्होंने इस तथ्य की पुष्टि, उनके इस इस तथ्य की पुष्टि जोसेफ कोलराउश सत्रह सौ इकसठ ने भी की थी। वह अनेक प्रयोगों के पश्चात इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि किसी पुष्प का वर्तिकाग्र अर्थात स्टिग्मा अन्य जातियों के परागकणों की तुलना में उसी जाति के परागकणों के लिए अधिक ग्राही या रिसेप्टिव होता है। आवृतबीजियों में अर्थात एंजियोस्पर्म में भ्रूण विज्ञान में वैज्ञानिक अनुसंधान प्रारंभ करने का श्रेय इटली के गणितज्ञ गियोवेनी बेटिस्टा एमएससी अठारह सौ को है। उन्होंने पराग नलिका को अंडाशय में स्थित बीजांड के मुख तक वृद्धि करते देखा, अर्थात उन्होंने पोलन ट्यूब को जो कार्पल है, अंडाशय है, उसमें स्थित जो बीजांड के मुख तक वृद्धि करते देखा। कुछ समय पश्चात एडवर्ड स्टारबर्ग अठारह सौ चौरासी ने आदर्श स्तरीकरण व अभिरंजन तकनीक अर्थात perfect fixation and staining technique सहायता से नर व मादा युग्मकों के संलयन अर्थात फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया को देखने में सफलता प्राप्त की। अठारह सौ अट्ठानवे में एस जी नावास्चिन ने दूसरे नग युग्मकों को ध्रुवीय केंद्रकों के साथ संलयन की पुष्टि की, अर्थात उन्होंने डबल फर्टिलाइजेशन अथवा ट्रिपल फ्यूजन की खोज करने में प्रमुख भूमिका निभाई है। और इस प्रकार का जो निषेचन होता है उसे द्विनिषेचन या त्रि संलयन कहलाता है। ये एंजियोस्पर्म पौधों का या आवृतबीजी पौधों का प्रमुख लक्षण होता है। बीसवीं शताब्दी के आरंभ तक आवृतबीजियों में Embryology में किए गए अनुसंधान की समीक्षा कार्ल स्नार्प ने अपनी दो पुस्तकों Embryology डर एंजियोस्पर्म व वर्गकंडी Embryology डर एंजियोस्पर्म उन्नीस सौ इकतीस में की थी। 1950 में प्रोफेसर पी माहेश्वरी की पुस्तक an introduction to the embryology and D A Johnson की पुस्तक Plant Embryology में आवृतबीजियों के सभी वर्गों के पौधों के भ्रूण विकास का विस्तृत वर्णन किया गया है। इन पुस्तकों ने शोधकर्ताओं में भ्रूण विज्ञान के प्रति रुचि जागृत की। पिछले पाँच सात दशकों में जीव वैज्ञानिक तकनीक में अत्यधिक सुधार हुआ है। भ्रूण विज्ञान विज्ञान में बायोकेमिकल, एनालिटिक व टिश्यू कल्चर की नवीनतम तकनीकों के प्रयोग से अध्ययन में और भी नए क्षेत्र आयाम विकसित हुए हैं। वर्तमान समय में सुविधा की दृष्टि से एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडीज़ को तीन क्षेत्रों अर्थात descriptive embryology, comparative embryology and experimental embryology के रूप में बांटा गया है और इसी के अनुरूप उनका अध्ययन किया जाता है। नंबर एक, डिस्क्रिप्टिव एम्ब्रियोलॉजी या वर्णनात्मक भ्रूण विज्ञान। इस प्रकार की भ्रूण विज्ञान के अंतर्गत प्रक्रिया भ्रूण भ्रूण वैज्ञानिक प्रक्रियाओं जैसे development of anther and ovule, microsporogenesis या स्पोरोजेनेसिस, गैमेटोजेनेसिस, फर्टिलाइजेशन, एम्ब्रियोजेनी व एंडोस्पर्म के समालोचनात्मक अध्ययन से संबंधित है। उन्नीसवीं एवं बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ किए गए अधिकांश अध्ययन वर्णनात्मक व इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी एवं परिष्कृत ऊतक रसायन तकनीक अर्थात रिफाइंड हिस्टोकेमिकल टेक्निक के प्रयोगों से लैंगिक प्रजनन संबंधित अंगों की संरचना व कार्य में विस्तार, कार्य के में और अधिक जानकारी प्राप्त हुई है। इस प्रकार वर्णनात्मक विज्ञान का उद्देश्य वर्णनात्मक विज्ञान का उद्देश्य विभिन्न भ्रूण वैज्ञानिक प्रक्रियाओं के संबंध में मूलभूत मूलभूत विवरण उपलब्ध करना कराना है। अर्थात मौलिक जो ओरिजिनल जो डिस्क्रिप्शन है वो उनको उपलब्ध करवाना है। दूसरा आता है कंपैरेटिव Embryology. कंपैरेटिव Embryology के अंतर्गत पौधों के विभिन्न समूहों में भ्रूण वैज्ञानिक लक्षणों की का वर्गीय की दृष्टि से मूल्यांकन किया जाता है। स्टारबर्ग स्टार स्टार्सबर्गर अठारह सौ चौरासी, होफमिस्टर अठारह सौ अड़तालीस आदि ने भ्रूण वैज्ञानिक अध्ययनों के वर्गीकरण में महत्व की संभावना व्यक्त की थी, परंतु इसका विस्तृत वर्णन सर्वप्रथम स्नार्प उन्नीस सौ इकतीस ने अपनी पुस्तक वर्गी वर्गली कैंडरी एम्ब्रियोलॉजी डर एंजियोस्पर्म में किया। उसके पश्चात माहेश्वरी, केव्स, के सुब्रमण्यम, बी एम जोहरी आदि ने अनेक जातियों और कुलों कुलों आदि की संदेहप्रद सिस्टमेटिक पोजीशन का एम्ब्रियोलॉजिकल डाटा करेक्टर्स के आधार पर उनका समाधान किया। इसी तरीके से डी जेविस डेविस उन्नीस सौ छियासठ की पुस्तक सिस्टमेटिक Embryology में आवृतबीजियों के सभी भ्रूण वैज्ञानिक लक्षणों का उल्लेख वर्गीकरण की दृष्टि से किया गया। अर्थात इस प्रकार जो विभिन्न प्रकार के जेनर या टेक्सास थे उनकी सिस्टमेटिक पोजीशन को एम्ब्रियोलॉजिकल करेक्टर्स के आधार पर उनका समाधान किया गया। थर्ड है एक्सपेरिमेंटल Embryology. इस प्रकार की Embryology का उद्देश्य भ्रूण वैज्ञानिक प्रक्रियाओं को नियंत्रित करना तथा उनमें आवश्यक आवश्यकता अनुसार परिवर्तन उत्प्रेरित करना है। परागकोश, एंथर कल्चर, एम्ब्रियोकल्चर और डेवलपमेंट हैप्लोइड प्लांटलेट्स व पार्थेनोकार्पी आदि प्रयोगात्मक भ्रूण विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण योगदान हैं। वर्तमान समय में प्रयोगात्मक भ्रूण विज्ञान भ्रूण विज्ञान भ्रूणिकी का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र है। इसके अंतर्गत प्लांट ब्रीडिंग व बायोटेक्नोलॉजी आदि में विशेष प्रकार का योगदान है।
भारत में प्रोफेसर पी माहेश्वरी, पंचानन माहेश्वरी को भ्रूण विज्ञान का जनक कहा जाता है। प्रो, प्रोफेसर माहेश्वरी द्वारा लिखित पुस्तक an introduction to the embryology of angiosperm आज भी एक महत्वपूर्ण संदर्भ या रेफरेंस बुक के रूप में स्थापित है। उनके द्वारा संपादित किए गए अन्य पुस्तक recent advances in the embryology of angiosperm भ्रूण विज्ञान संबंधी महत्वपूर्ण प्रकाशन माना जाता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत उच्च वर्गीय पौधों की जनन संबंधी प्रक्रियाएँ, युग्मक जनन, परागण, निषेचन, भ्रूण परिवर्धन व तथा बीज व फल निर्माण आदि का अध्ययन किया जाता है, उसे Plant Embryology कहते हैं। और।